हमारा हदय हमारी मुठी के आकार का मांस फेशियों से बना एक अंग है। ये एक पंप की तरह काम करता है। इस पंप से रख सारे शरीर में पोहँचता है और लट कर वापस आता है। जाते समय ये ओक्सिजिन और अन्य पोशकत्तव ले कर जाता है। और शरीर से वापस आते समय कार्बन डायोक्साइड लेकर वापस आता है। यह आने जाने का चक्कर चलाने के लिए ही यह पंप धक-धक करता रहता है। तो देखे चार हिस्से होते हैं। दो दाएं और दो बाएं, या दो उपर और दो नीचे। उपर वालों को कहते हैं एट्रियम और नीचे वालों को वेंट्रिकल। तो यह हुआ बाया एट्रियम और यह दाया एट्रियम। तो नीचे वालों के नाम क्या होंगे। बिल्कुल सही। बाया वेंट्रिकल और दाया वेंट्रिकल। फिर्दे में रक्त लाने और बाहर ले जाने के लिए मानो पाइप या क्यूब या नलिकाएं होती हैं जिन्हें रक्त वहनिया कहते हैं यहां से शुरू होकर पूरे शरीर में रक्त की छोटी छोटी नलिकाओं का एक जाल सा बिच्छा रहता है क्या तो मंदाजा लगा सकते हो कि अगर इन सारी नलिकाओं को जोड़ दो तो कुल लंबाई कितनी होगी एक लाख किलोमेटर के करीब यानि मुंबई से दिल्ली और वापस के पचास चक्करों के बराबर यहां जो नीले ट्यूब दिखाए गए हैं वो बताते हैं कि इनमें अशुद रक्त है अशुद का मतलब इसमें ऑक्सिजन कम है और शरीर के उपरी हिस्से यानि सर और भुजाओं से रक्त यहां उपरी ट्यूब पर आता है और पेट, पाउ, इत्यादी निचले अंगों से इस निचली ट्यूब में आता है दोनों मिलकर इस दाएं एट्रियम में कम ऑक्सिजन वाला रक्त छोड़ते हैं इस एट्रियम का सिर्फ नीचे की तरफ यानि सिर्फ एक तरफा खुलने वाला एक वॉल्व है ऐसे और भी दर्वाजे हैं, इन्हें वॉल्व कहते हैं ये वॉल्व तभी खुलेगा जब नीचे वाला वेंट्रिकल फैलेगा तब अशुद रक्त यानि कम ऑक्सिजन वाला रक्त वेंट्रिकल में आ चुका होगा और उसके पीछे वाल वॉल्व बंद हो चुका होगा यानि वो उल्टा नहीं खुलेगा लेकिन वेंट्रिकल का उपर की तरफ खुलने वाला एक और दर्वाजा है जब ये वेंट्रिकल सिकुडेंगे तब जैसे एक पाउच को दबाने से अंदर का दर्व या पेस्ट बाहर निकलता है वैसे ही यहां रक्त इन बाई और दाई ओर से नीली ट्यूब से बाहर चला जाएगा लेकिन यह बाहर जाके आखिर जाएगा कहा बाकी शरीर में नहीं बलकी फेफडों में एक नीली नलिका दाई फेफडे में रक्त ले जाएगी और दूसरी बाई फेफडे में फेफडों में छोटी छोटी नलिकाएं होती हैं जहां इस अशुद रक्त की मुलाकात ओक्सिजन से भरपूर हवा से होगी यह वो हवा है जो हम जब सांस लेते हैं तब अंदर आती है अब यह रक्त लाल हो जाएगा क्योंकि अब इसमें ऑक्सिजन आ चुका है यह लाल रक्त फेफडों से एक बार फिर हृदे की तरफ जाएगा और हृदे में बाएं एट्रियम में अंदर आएगा यहाँ पर भी एक तरफा खुलने वाला एक वाल्व है जब वेंट्रिकल फैलेगा तब यह शुद्ध लाल रक्त वेंट्रिकल में खिचा चला आएगा और जब वेंट्रिकल सिकुडेगा तब यह उपर खुलने वाले वाल्व से बाहर सिर्व भुजाओं के लिए पेट और पेरों की तरफ जाएगा रिदे का सिकुडना और सामान्य हो जाना एक धग धग यानि एक धड़कन बनाता है और यह धग धग चलती रहती है रत शरीर भर में पहुचता रहता है और लोटकर वापस आता रहता है पेफ्डों में जाता है शुद्ध होता है और फिर चल पड़ता है शरीर भर में ऑक्सिजन और पोशक तत्व पहुचाने के लिए शरीर से वापस आता है कार्बन डायोकसाइड प्लेकर जिसे छोड़ देता है पेफ्डों में तो यह थी कहानी हमारे रक्त परिसंचरन तंत्र की जिसे वा दरी के एंट प्लेकर और गहा है थी कहारी को भी nahe झालओ। झालओ। झाल झाल